हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA history MHI- 06 का यूनिट फिफ्थ पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि कितने चैप्टर्स हैं इस यूनिट के अंदर में और किस तरह के क्वेश्चंस हम कर सकते हैं, क्या-क्या क्वेश्चंस बनते हैं, टॉपिक कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है जो हमें कवर करने चाहिए और Exam में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसके पैटर्न क्या है, उसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और इससे पहले की जो यूनिट्स है मैं करवा चुका हूं, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए, ठीक है। और साथ साथ में एक सजेशन आपको ये देना चाहूँगा, अगर आप MA history MHI- 06 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, अच्छे नंबर लाना चाहते हो, तो The e nub पे कई सारी वीडियो डली हुई है, जिसमें से एक वीडियो है लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की, ठीक है, उसको आप जरूर देखिए, जिससे आपको ऑलमोस्ट 90% जो syllabus है कवर हो जाएगा, जिसके अंदर में लास्ट पाँच साल के क्वेश्चन पेपर को कवर करवाया गया। दो घंटे की वीडियो है और अच्छे से समझ में आएगी आपको, ठीक है, उसको जरूर देखिएगा जिससे आप अच्छे नंबर ला सकें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो। इस यूनिट का नाम है आपका मध्यकालीन समाज। जो मध्यकालीन मिडाइवल सोसाइटी थी वो किस प्रकार की थी उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। देखो, मिडाइवल सोसाइटी के अंदर में सबसे पहले आता है, तीन चैप्टर आते हैं, ग्रामीण ग्राम समुदाय, जो विलेज कम्युनिटी थी वो किस प्रकार की थी उसके ऊपर में एक क्वेश्चन बनता है। क्या बनता है, तो यहाँ पे टिप्पणी वाला क्वेश्चन बनता है जजमानी प्रथा के ऊपर में। जजमानी प्रथा होती क्या है, जजमानी प्रथा कह लो, बलूतेदार प्रथा कह लो। तो बलूतेदार तो मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूँ पहले के यूनिट में, ठीक है। यहाँ पे जजमानी प्रथा की अगर मैं बात करूँ तो जजमानी प्रथा होती क्या है, तो जैसे पंडित जी आते हैं और आपने कोई काम करवाया पंडित जी से, यज्ञ करवा लिया, तो उसके बाद कहते हैं ना जजमान करके बोला जाता है, ठीक है, कि जजमान दीजिए। तो वहां पे जो चीजें दी गई ना उसको जजमानी प्रथा के तौर पे कही जाती है। जो भी आपने अनाज दिया, पैसे दिए, वो जजमानी प्रथा के तौर पे दी जाती है उनके सेवा के बदले में, ठीक है। तो यहाँ पे इस वाले फर्स्ट चैप्टर के अंदर में, चैप्टर नंबर सिक्सटीन के अंदर में एक टॉपिक बनता है, क्या बनता है, तो जजमानी प्रथा क्या है वो, और टिप्पणी लिखने के लिए अक्सर उस पर आता है। अगर हम चैप्टर नंबर सेवनटीन की बात करें तो चैप्टर नंबर सेवनटीन में कई सारे टॉपिक बनते हैं और one of the most important topic chapter कह सकते हो आप इस पूरे यूनिट का, ठीक है। इस यूनिट, इस वाले चैप्टर को जरूर पढ़िएगा, ग्रामीण समाज और उत्तर भारत, ठीक है। उत्तर भारत का ग्रामीण समाज किस प्रकार का था, इसके बारे में अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला टॉपिक बनता है ग्रामीण स्तरीकरण क्या है, ठीक है। पहला टॉपिक ग्रामीण स्तरीकरण। ग्रामीण स्तरीकरण मतलब क्या, ग्राम को किस हिसाब से बांटा गया, ठीक है, ग्राम का स्तरीकरण किस तरह से किया गया, इसको लेकर एक क्वेश्चन बन जाता है। स्तरीकरण मतलब कैसे, देखो जाति के आधार पर, वंश के आधार पर, ठीक है, कार्य के आधार पर, वर्ग के आधार पर किस तरह से स्तरीकरण किया गया, गांव को बांटा गया, वो यहां पर क्वेश्चन बनता है, ठीक है, समझ में आता है। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन बनता है जनजातीय किसानीकरण का, ठीक है। जनजातीय किसानीकरण क्या होता है, जनजातीय किसानीकरण मतलब क्या, देखो अब आज के समय में कोई इंसान किसान है, ठीक है, वो खेती कर रहा है, तो क्या स्टार्टिंग से ही वो किसान था? नहीं, ठीक है। अगर उसके दो चार पुश्ते पीछे जाओगे तो दिखेगा कि हाँ उसके पापा भी किसान थे, उसके दादा भी किसान थे, बट बहुत पीछे जाओगे तो ये देखने के लिए मिलेगा कि वो शिकारी संग्रहण की जीवन व्यतीत कर रहे थे। धीरे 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 परिवर्तन हुआ, परिवर्तन हुआ, शिकारी संग्रहण, शिकारी से संग्रहण, संग्रहण से खाना बदोश, खाना बदोश से पशुपालक, पशुपालक से पशुपालक, खाना बदोश, फिर एक जगह स्थिर होकर अनाज उगाया, अनाज उगाने के बाद फिर उन्होंने अपना घर बनाया और उधर से खेती बाड़ी करना स्टार्ट किया और किसान के तौर पे बन गए, ठीक है। तो इस तरीके से ये पूरा जो प्रक्रिया है, कैसे बना, कैसे कैसे उसका विकास हुआ, अलग अलग जगह पे उत्तर भारत में किस तरह से रहा, वो एक टॉपिक बनकर आ जाता है जजमानी किसानीकरण का, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है Exam में। और तीसरा जो यहाँ पे टॉपिक है, तीसरा टॉपिक है ग्रामीण समाज में जाति व्यवस्था। ग्रामीण समाज में जाति व्यवस्था किस प्रकार की थी, ठीक है, जाति व्यवस्था किस प्रकार की थी, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे भी क्वेश्चन बनते हैं, आ जाता है। यहाँ पे जो अगला चौथा टॉपिक है, चौथा टॉपिक के अंदर में बात करता है ग्रामीण समाज के अंदर में जो मतलब किस तरह से कारीगर कारीगर थे और जो सेवक थे उनकी क्या भूमिका थी, ठीक है, उनके कारीगर और सेवकों की क्या स्थिति थी, क्या भूमिका थी, उसके बारे में आ जाता है। कारीगर सेवक क्या होते हैं, देखो कारीगर जैसे मान लो लोहार, सोनार, बढ़ई, ये सारे कारीगर हुए। सेवक क्या हुए, जो आपका काम कर रहे, जो क्षुद्र वर्ग थे ना, निम्न वर्ग के थे, वो सेवक हुए। तो उनका किस तरह से उनका रोल था, किस तरह से उनकी स्थिति थी, उसको लेकर यहाँ पर आ जाता है एक टॉपिक, ठीक है, चौथा टॉपिक। पांचवा टॉपिक इस चैप्टर के अंदर में क्या है, मध्ययुगीन समाज में मध्ययुगीन समाज का स्वरूप क्या है, मतलब किस तरह से वो दिखता था, स्वरूप किस प्रकार से, उसको आपको डिफाइन करना है। तो आपको जितने भी टॉपिक्स इसके अंदर में आपने अभी तक कवर किया ना, पांचवें वाले टॉपिक के अंदर में सारा डिफाइन कर दोगे, नंबर मिलेंगे, अच्छे नंबर मिलेंगे, कहीं नहीं जाने वाले आपके नंबर। और देखो एक बार ये भी बच्चे सोच रहे होंगे सर आप इतने सारे टॉपिक कहाँ बता रहे हो, आपने पढ़ा क्या सारा? देखो पढ़ा है क्योंकि मैं पहले ही कर चुका हूँ ये सारा चीज़ें। दूसरी चीज़ ये, अभी मैंने लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर जो सॉल्व करवाया तो उसमें कई सारे क्वेश्चन जो इनमें बेसिस पे रिपीट हो रहे थे, तो उसके बेसिस पे मुझे पता चला कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो बार बार रिपीट हो रहा है, तो मतलब इससे दोबारा भी आ सकता है। तो ये सारे टॉपिक्स रहते हैं, ठीक है। लास्ट इस यूनिट का जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर 18, ग्रामीण समाज प्रायद्वीपीय भारत। अब प्रायद्वीपीय भारत होता है क्या है, मैंने कई बार बताया है, तो दक्षिण भारत का जो हिस्सा है ना, जो तीनों ओर से समुद्र से घिरा हुआ है, तो इसको हम प्रायद्वीपीय भारत के और तौर पे बोलते हैं, दक्षिण भारत वाला हिस्सा, ठीक है। तो यहाँ पे आप ग्रामीण समाज, दक्षिण भारत के ग्रामीण समाज के अंदर में जो क्वेश्चन बनता है, यहाँ पे आता है क्वेश्चन सबसे पहले बलूतेदार व्यवस्था का, ठीक है। बलूतेदार व्यवस्था सबसे पहले अगर देखी जाती है, शुरुआत कहाँ पे रही, तो महाराष्ट्र के अंदर में देखी जाती है बलूतेदार व्यवस्था की शुरुआत, ठीक है। बलूतेदार होते क्या है, तो जैसे गाँव के अंदर में जाते हो तो नाई होता है, बढ़ई होता है, ठीक है। तो टोटल बारह तरह के बलूतेदार हुआ करते थे, चमार, नाई, बढ़ई, जो अलग अलग किसी ना किसी तरह से सेवा प्रदान करते हैं, ग्राम सेवक के तौर पर जो जाने जाते हैं, ठीक है, उनको हम बलूतेदार के तौर पर देखते हैं, ठीक है। तो एक ये टिप्पणी के लिए आ जाता है बलूतेदार वाला क्वेश्चन टॉपिक इसके अंदर में। दूसरा यहाँ पे आ जाता है क्वेश्चन ग्रामीण समाज का स्वरूप किस प्रकार का था। ग्रामीण समाज का स्वरूप, अब देखो यहाँ पे भी ग्रामीण समाज का स्वरूप पूछा और यहाँ पे भी ग्रामीण समाज का स्वरूप पूछ रहा है, पर दोनों में डिफरेंस क्या है। ऊपर वाले में पूछा उत्तर भारत का ग्रामीण समाज का स्वरूप और नीचे वाले में पूछा दक्षिण भारत का ग्रामीण समाज का स्वरूप। अब इसके अंदर में क्या बताओगे ग्रामीण समाज का स्वरूप कि एक गांव के अंदर में कौन कौन रहता था, तो एक किसान रहता है, ठीक है, सेवक, ग्राम सेवक जो अलग अलग कार्य कर रहे हैं, नाई, बढ़ई, ये सारे सारे रहते हैं, प्रधान रहता है, किस तरह से वो रहते हैं, कौन कौन रहता है, उसको आप डिफाइन करोगे। गांव का प्रकार किस प्रकार का है, गांव का प्रकार मतलब क्या है, ए, पूरे गांव में एक ही जाति के लोग हैं, क्या पूरे गांव में एक ही तरह के काम करने वाले लोग हैं, क्या गांव का आकार छोटा है बड़ा है, किस हिसाब से गांव है, उसको आप यहाँ पे डिफाइन करोगे। तो मतलब यहाँ पे क्वेश्चन क्या बनेगा, ग्रामीण समाज का स्वरूप किस प्रकार से है, उसको यहाँ पे आप डिफाइन करोगे प्रायद्वीपीय भारत के अनुसार, ठीक है, दक्षिण भारत के अनुसार, ठीक है, समझ में आता है। तो इस पूरे यूनिट के अंदर में ये तीन चैप्टर थे और ये टॉपिक्स थे इंपॉर्टेंट जो आपको करने हैं। अगर अभी तक आपको समझ में आ गया होगा, आई होप सो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, नॉर्मल सी टॉपिक्स हैं, इजीली कर सकते हो। अगर कोई भी डाउट हो कमेंट कीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दूंगा, डायरेक्टली मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, वहाँ पे अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो। कुछ और भी डाउट्स हो क्लियर करने हो तो डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कीजिए मुझे, ठीक है। सोशल मीडिया के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है, वहाँ से भी डायरेक्टली मुझे ज्वाइन करके पूछ सकते हो बेझिझक। एंड फ्रेंड्स एक रिक्वेस्ट जरूर रहेगी, अगर वीडियो का रिस्पॉन्स अच्छा आएगा इस वीडियो का तभी मैं आगे की यूनिट्स की वीडियो बनाऊंगा। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.